हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे भारत की प्रमुख जनजातियों के बारे में, इनसे जुड़े अति महत्वपूर्ण तथ्य जानेंगे संक्षिप्त में, और यही हमारी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले भील जनजाति। तो यह भारत की एक प्रमुख जनजाति है, भील जनजाति। भारत की इस, दोस्तों ये तीसरा लिखा है, तीसरा नहीं है, ये आप गलत टाइप हो गया है। तो भारत की इस बड़ी आदिवासी जाति के लोग स्थायी रूप से कृषक एवं सामाजिक दृष्टि से पितृसत्तात्मक होते हैं। और दोस्तों यह भील जनजाति जनसंख्या की दृष्टि से भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। यह जनजाति मुख्य रूप से गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और राजस्थान में पाई जाती है। भील सामान्यतः छोटे कद के होते हैं। भील स्त्रियों का रंग हल्का गेहुआ और शरीर सुगठित होता है। भील जाति दो प्रकार, उजलिया भील और लंगोट भील में विभाजित है। अगली जनजाति है गोंड जनजाति। गोंड जनजाति प्राचीन काल में गोंड राजाओं को अपना वंशज मानती है। विंध्य पर्वत, सतपुड़ा पर्वत, छत्तीसगढ़ के मैदान तथा गोदावरी नदी के नदी तक फैले हुए पहाड़ों में वनों में रहने वाली यह ऑस्ट्रेलाइड नस्ल तथा द्रविड़ परिवार जनजाति से संबंधित है। वर्तमान में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा राज्य में जनजाति निवास करती है। गोंड जनजाति के लोग काले तथा गहरे भूरे रंग के होते हैं और गोंड भोजन के लिए कृषि से प्राप्त वस्तुओं पर निर्भर रहते हैं। अगली जनजाति है खासी जनजाति। तो खासी जनजाति पूर्वोत्तर भारत के मेघालय, असम तथा बांग्लादेश के कुछ क्षेत्रों में निवास करती है। खासी और जयंता की पहाड़ियों में रहने वाली इस जनजाति के लोग हष्टपुष्ट और स्वभावतः परिश्रमी होते हैं। खासियों में संपत्ति और जनजातीय शासन का उत्तराधिकार मात्र वंश के आधार पर होता है। खासी जनजाति के लोग मुख्य रूप से खेतीहर हैं और धान के अलावा नारंगी, पान तथा सुपारी का उत्पादन करते हैं। नोंग ब्रेम नोंग ब्रेम खासी जनजाति का प्रमुख नृत्य उत्सव है। नागा जनजाति पूर्वोत्तर भारत और म्यांमार के पश्चिमोत्तर क्षेत्र में निवास करने वाली नागा जनजाति भारत की प्रमुख जनजाति है। यह नागालैंड राज्य में अधिक संख्या में है, जो नंगा पर्वत श्रेणी में निवास करती है। नागा लोगों की उत्पत्ति के बारे में विवाद है। ऐसी मान्यता है कि इन लोगों का संबंध इंडो मंगलो मंगोलाइड प्रजाति से है। पारंपरिक रूप से नागा गांव में रहते हैं तथा इनका मुख्य धंधा शिकार है। नागा लोगों की मुख्य रूप से आंगमी, एओ, चांग, कोन्याक, मरम, संगटम, तुत्सा, शुमी, बांचू आदि जनजातियां प्रमुख हैं।
अगरिया जनजाति, तो यह जनजाति मुख्य रूप से मध्य प्रदेश के मंडला और शहडोल में पाई जाती है। इसके अलावा यह जनजाति छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में भी निवास करती है। अगरिया जनजाति के लोग माघ शीर्ष मास में दशहरे के दिन और फाल्गुन मास में लोहा गलाने में प्रयुक्त यंत्रों की पूजा करते हैं। इनमें गुदने गुदवाने का रिवाज है तथा विवाह में वधु शुल्क का प्रचलन है। अगर ये लोग उड़द की दाल को पवित्र मानते हैं और विवाह में इसका प्रयोग शुभ माना जाता है। लेपचा जनजाति, तो भारत की प्रमुख जनजातियों में से एक लेपचा पूर्वी नेपाल, पश्चिमी भूटान, तिब्बत के कुछ क्षेत्र तथा भारत के सिक्किम और पश्चिमी बंगाल के दार्जिलिंग जिले की प्रमुख निवासी हैं। लेपचा जनजाति के लोग सिक्किम के सबसे पुराने निवासी माने जाते हैं, जिन्होंने तिब्बत से सिक्किम आए भूटिया लोगों की संस्कृति के कई तत्वों को अपना लिया है। लेपचा अपना मूल पितृवंश के आधार पर मानते हैं और यह पितृसत्तात्मक वंश होते हैं। यह जनजाति मनु और बौद्ध धर्म को मानती है। अगली जनजाति है संथाल जनजाति। तो यह झारखंड राज्य के कुछ हिस्सों झारखंड राज्य के कुछ हिस्सों तथा पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और असम के कुछ जिलों में रहने वाली भारत की प्राचीनतम जनजातियों में से एक है। प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति से संबंधित इस जनजाति के लोग परिश्रमी, उदार विचारों वाले, कुशल कृषक और उत्तम आर्किटेक्ट होते हैं। संथाल जनजाति हिंदू, ईसाई, बौद्ध, एकांग आदि धर्म को मानती है। संथालों के समाज में मुख्य व्यक्ति उन इनका मांझी होता है। संथालों के घरों में प्रायः लकड़ी, पीतल या मिट्टी के बर्तन आदि होते हैं। इनकी भाषा संथाली तथा लिपि ओलचिकी है। जौनसारी जनजाति, तो यह जनजाति उत्तराखंड के गढ़वाल के जौनसार बावर क्षेत्र में निवास करती है। जौनसारी जनजाति की संस्कृति शेष गढ़वाल की संस्कृति से काफ़ी हद तक मिलती जुलती है। इस जनजाति में बहुपति प्रथा प्रचलित है। जौनसारियों की शारीरिक विशेषताओं के आधार पर इन्हें खस जाति का वंशज माना जाता है। विशु मेला जौनसारी जनजाति का सबसे बड़ा त्योहार है। भूटिया जनजाति, भूटिया जनजाति के लोग भूटिया या भोट और भूटानी भी कहा जाता है। यह अधिकांशतः पहाड़ी स्थानों पर रहते हैं तथा पर्वतीय ढलानों पर सीढ़ीदार खेती बनाकर खेती करते हैं। भूटिया लोगों का धर्म वॉन नाम से विख्यात पूर्व बौद्ध उझाई धर्म से सम्मिश्रित वाला तिब्बती बौद्ध धर्म है। भूटिया जनजाति भूटान में बहुसंख्यक तथा नेपाल व भारत में अल्पसंख्यक है। भूटिया लोगों को सिक्किम, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा राज्यों में अनुसूचित जनजाति का दर्जा प्राप्त है।
थारू जनजाति। थारू जनजाति के लोग सांस्कृतिक रूप से भारत से जुड़े हैं और ये भारोपीय भाषा परिवार के भारतीय ईरानी समूह के अंतर्गत आने वाली भारतीय आर्य उपसमूह की भाषा बोलते हैं। इन जनजाति का आवास क्षेत्र उत्तराखंड के नैनीताल व उत्तर प्रदेश के दक्षिण पूर्व से होकर पूर्व में गोरखपुर और नेपाल की सीमा तक है। थारू लोग खेती, पशुपालन, शिकार, मछली पकड़ने और वनोपज संग्रह जैसे कार्य करते हैं। ये ईमानदार, सहृदय, शांति प्रकृति वाले होते हैं तथा होली, दीपावली, जन्माष्टमी पर्वों को बड़े आनंद से मनाते हैं। लाहौला जनजाति। लाहौला या लाहौल के लोग हिंदू और बौद्ध दोनों हैं तथा उनकी बोली तिब्बती से मिलती जुलती है। इनका लद्दाखियों और तिब्बतियों के साथ घनिष्ठ संबंध है। लाहौला लोग आमतौर पर एक विस्तारित पारिवारिक प्रणाली का पालन करते हैं जो अतीत की बहुपतित्व प्रणाली की विरासत है। परिवार के मुखिया को युंदा तथा उनकी पत्नी को युंदमो कहा जाता है। लाहौला के लोगों की महत्वपूर्ण जनजातियों में चेपापा, लांगजपा, दारनापा, लेनचेम्पा, खिंगोपा, मेहरूपा और किसिंगपा शामिल हैं। कोरबा जनजाति। तो यह मध्य प्रदेश की जनजाति है। कोल प्रजाति की कोरबा जनजाति बहुत ही पिछड़ी जनजातियों में से एक है। यह यह जनजाति मिर्जापुर उत्तर प्रदेश, जशपुर व सरगुजा और पलामू बिहार में मुख्य रूप से पाई जाती है। पहाड़ों पर रहने वाली कोरबा पहाड़ी कोरबा पहाड़ी कोरबा तथा मैदानी क्षेत्र के कोरबा डीह कोरबा कहलाते हैं। कोरबा जनजाति के लोग जंगल में घास फूस से बने छोटे छोटे घरों में रहते हैं। जंगल का कानून ही इनका मानसिकता है, इनकी उसकी मानसिकता है। बैगा जनजाति। तो भारत के मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एवं झारखंड प्रदेशों में पाई जाने वाली बैगा जनजाति मध्य प्रदेश की आदिम जनजातियों में से एक है। इस जनजाति की उपजातियों में नरोतिया, भरोतिया, रायमैना, कठमैना और रैमैना आदि प्रमुख हैं। यह मध्य प्रदेश की तीसरी बड़ी जनजाति है। बैगा का अर्थ ओझा या शमन होता है। इस जनजाति के लोग झाड़ फूंक और अंधविश्वास जैसी परंपराओं को मानते हैं। गारो जनजाति। गारो जनजाति के लोग भारत के मेघालय राज्य के गारो पर्वत तथा बांग्लादेश के मयमनसिंह जिले के आदिवासी हैं। इसके अलावा गारो जनजाति कामरूप, गोयालपाड़ा व कार्बी तथा टांगाइल, सिलेर, शेरपुर, नेत्रकोना, सुनामगंज, ढाका व गाजीपुर में पाई जाती है। इन जनजाति की उपजीविका का आधार झूम की खेती और मछली का शिकार है। इनके घास बांस और फूस से बने होते हैं इनके घर और इनमें मृत पूर्वजों की पूजा की जाती है। जैंतिया जनजाति, तो जैंतिया जनजाति मेघालय राज्य की जैंतिया पहाड़ियों के प्राथमिक निवासी जैंतिया जनजाति के लोग मंगोल प्रवासियों के वंशज माने जाते हैं। जैंतिया जनजाति के लोगों को पनार नाम से भी जाना जाता है। ये लोग झूम पद्धति से खेती कर अपनी आजीविका चलाते हैं। आलू यहाँ की मुख्य फसल है। जैंतिया जनजाति द्वारा दुर्गा पूजा को उत्साहपूर्वक मनाया जाता है। इस त्यौहार के दौरान नरतियंग के प्राचीन मंदिर में पाँच दिनों तक दुर्गा पूजा चलती है। गद्दी जनजाति, यह जनजाति हिमाचल प्रदेश की पश्चिमी सीमा पर पाई जाती है। इसकी कदकाठी राजस्थान की मरुभूमि के राजपूत समाज से मिलती है। अपने आप को राजस्थान के गढ़वी शासकों का वंशज बताने वाली इस जनजाति का विश्वास है कि मुगलों के आक्रमण के काल में धर्म एवं समाज की पवित्रता बनाए रखने के लिए यह राजस्थान छोड़कर हिमाचल की शरण में आकर बस गए थे। वर्तमान समय में गद्दी जनजाति के लोग धौलाधर श्रेणी के निचले भागों में हिमाचल प्रदेश के चंबा और कांगड़ा जिलों में बसे हुए हैं। खैरवार जनजाति, यह जनजाति मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, राजस्थान, महाराष्ट्र, दिल्ली और छत्तीसगढ़ राज्यों में पाई जाती है। इन जनजाति के लोग अपना मूल स्थान खटियागढ़, कैमूर पहाड़ियाँ को मानते हैं। बिरहोर समूह के लोग स्वयं को खैरवा की ही एक उपशाखा मानते हैं। मिर्जापुर पलामू में खैरवार स्वयं को अभिजात्य वर्ग का मानते हैं और जनेऊ धारण करते हैं। खैरवार लोगों को प्राथमिक पारंपरिक आर्थिक गतिविधि कृषि रहती है, लेकिन वे वन गतिविधियां, पशुधन, मछली पकड़ना, शिकार आदि कार्य भी करते हैं। चकमा जनजाति, चकमा जनजाति अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल तथा बांग्लादेश के कुछ हिस्सों में विस्तृत है। चकमा जनजाति कशलांग और मध्य कर्णफूली घाटी में निवास करती है और प्रजातीय रूप से दक्षिण म्यांमार के मंगोल से संबंधित है। चकमा लोग मिश्रित झूम और स्थायी कृषि करते हैं। महिलाएं अपने परिवार की आय में सहायता करती हैं। जीववाद, हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म का पालन करने वाले चकमा लोग अब लगभग पूर्ण रूप से बौद्ध हो गए हैं। बिजू इनका सबसे महत्वपूर्ण सामाजिक धार्मिक त्योहार है। बोडो जनजाति, बोडो भारत की एक महत्वपूर्ण जनजाति है तथा पूर्वोत्तर भारत के असम राज्य की मूल निवासी है। बोडो समुदाय के लोग स्वयं को एक बृहद बोडो कछारी समुदाय का हिस्सा माने जाते हैं। बोडो समूह कई जनजातियों से बनी है, जिनमें कुटिया, मैदानी कछारी, राभा, गारो, मैच, कोच, धीमल, जाइजोंग, डिमासा, गलोंग, होजाई, लालुंग, टिपुरा और मोदान शामिल हैं।
खारिया जनजाति। खरिया जनजाति तो यह मध्य भारत की जनजाति है तथा ओडिशा और झारखंड के राज्यों के छोटा नागपुर क्षेत्र में रहने वाली पहाड़ी लोगों के कई समूहों में से एक है। यह जनजाति ऑस्ट्रेलाइट प्रजाति का अंग है। इनकी भाषा आस्ट्रिक भाषा परिवार की आस्ट्रो एशियाटिक शाखा के मुंडा समूह में आती है। खारिया जनजाति तीन उपसमूह पहाड़ी खरिया, ढेलकी व दूध हैं और पहाड़ी खरिया भारतीय ईरानी भाषा बोलते हैं तथा मिदनापुर, पुरुलिया व बांकुड़ा, सिंहभूम, रायगढ़, बिलासपुर, रायपुर और गंजाम, कटक, कालाहांडी, क्योंझार, ढेकानाल, पुरी, बोलनगीर, मयूरभंज, सुंदरगढ़ व संबलपुर उड़ीसा में रहते हैं। लंबाड़ी बंजारा जनजाति तो यह दक्षिण भारत की एक प्रसिद्ध जनजाति है और यह जनजाति आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर कर्नाटक में निवास करती है। यह जनजाति मानवों का ऐसा समुदाय है जो एक स्थान से बसकर जीवन यापन करने के लिए बजाय एक स्थान से दूसरे स्थान पर निरंतर भ्रमणशील रहता है। लंबाड़ी जनजाति की भाषा की उत्पत्ति राजस्थान में हुई। पहले लंबाड़ी जनजाति के लोग सेनाओं के लिए अनाज की आपूर्ति करते थे। ये लोग अपना जन्म संबंध उत्तर भारत के ब्राह्मण अथवा क्षत्रिय वर्ण से जोड़ते हैं। कालबेलिया जनजाति तो यह राजस्थान की एक महत्वपूर्ण जनजाति है जो प्राचीन काल में एक स्थान से दूसरे स्थान तक घुमंतु जीवन व्यतीत करते थे। इनका पारिवारिक व्यवसाय सांप पकड़ना, सांप के विष का व्यापार और सर्पदंश का उपचार करना है। इन्हें सपेरा, जोगी या जागी भी कहा जाता है। कालबेलिया जनजाति की सर्वाधिक आबादी राजस्थान के पाली जिले में है और इसके बाद अजमेर, चित्तौड़गढ़ और उदयपुर का स्थान है। आमतौर पर कालबेलिया समाज से अलग रहते हैं। कालबेलिया नृत्य इम जनजाति की संस्कृति का अभिन्न अंग है। हो जनजाति। हो जनजाति एक प्रमुख आदिवासी समुदाय है जो सिंहभूम, झारखंड तथा क्योंझार, मयूरभंज, जाजपुर, ओडिशा में निवास करती है। इस समुदाय के लोग लरकाशोल भी कहलाते हैं। इनके अपने रीति रिवाज और संस्कृति है। इन जनजाति के लोग मुंडा कुल की भाषा बोलते हैं। हो जनजाति का वंश निर्धारण पैतृक आधार पर है तथा इनमें मातृ पक्ष की बहन से विवाह करने की प्रथा भी प्रचलित है। बिरहोर जनजाति यह झारखंड की एक जनजाति जो परंपरागत रूप से घुमंतु जनजाति है और यह जनजाति बिरहोर भाषा बोलती है जो ऑस्ट्रो एशियाड भाषा परिवार के मुंडा समूह से संबंधित है। बिरहोर लोग छोटे कद, लंबे सिर, लहरदार बाल और बड़ी नाक वाले होते हैं। बिरहोर लोग स्वयं को सूर्य का वंशज बताते हैं तथा खैवार लोगों को अपना भाई मानते हैं। यह जनजाति मुख्य रूप से पुराने हजारीबाग, रांची और सिंहभूम जिले के क्षेत्र में निवास करती है।
उरांव जनजाति। उरांव जनजाति मुख्य रूप से भारत के केंद्रीय व पूर्वी राज्यों तथा बांग्लादेश में निवास करती है। ये लोग स्वयं को कुरुख भी कहते हैं तथा गोंडी व मध्य भारत की अन्य आदिम भाषा जैसे द्रविड़ भाषा बोलते हैं, जिसे उरांव या कुरुख नाम दिया गया है। उरांवों के पारंपरिक धर्म में एक सर्वोच्च ईश्वर धर्मेश की उपासना, पूर्वजों की पूजा तथा अनगिनत अभिरक्षक देवताओं की तथा आत्माओं की आराधना शामिल है। रस्मों तथा कुछ मान्यताओं पर हिंदूवाद का प्रभाव है। टोडा जनजाति। यह दक्षिण भारत में नीलगिरी पहाड़ियों की एक पशुपालक जनजाति है जो अब बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं के कारण तेजी से बढ़ रही है। यह जनजाति टोंड भाषा बोलती है जो कन्नड़ भाषा से संबंधित एक द्रविड़ भाषा है। टोडा जनजाति मुख्यतः दो इकाइयों तैवल्याल व टार थारोल में विभक्त है। आम भाषा में इन्हें तैवाली व टारथर भी कहा जाता है। टोडा लोग अपना परंपरागत दूध का धंधा, बरू व बांस वस्तुओं का विनिमय कर नीलगिरी के अन्य लोगों से कपड़ा, औजार व मिट्टी के बर्तन लेते हैं। कुरुबा जनजाति। यह जनजाति पूर्वोत्तर राज्य अरुणाचल प्रदेश, असम और तिब्बत क्षेत्र में पाई जाती है। मिश्मी लोग तिब्बती बर्मी परिवार की भाषा बोलते हैं। इन्हें देंग भी कहा जाता है। यह समुदाय तीन कबीलों में बंटा है, जिनमें इदु मिश्मी, दिगारू और मिजू मिश्मी शामिल हैं। जनसंख्या के आधार पर यह अरुणाचल प्रदेश की सातवीं सबसे बड़ी जनजाति है। मिश्मी लोगों का वंश पिता की तरफ से चलता है और युवा अपने पिता के कुल के बाहर विवाह के लिए बाध्य हैं। उनकी बस्तियां छोटी होती हैं और वे लकड़ी के खंभों पर बने लट्ठों के घरों में रहते हैं। इन जनजाति का कृषि का तरीका आदिम है। चेंचू जनजाति। यह दक्षिण भारत के भारतीय राज्य आंध्र प्रदेश की एक जनजाति है। चेंचू लोग इस क्षेत्र की द्रविड़ भाषा तेलुगु की एक भिन्न बोली बोलते हैं। चेंचू जनजाति में छोटे संयुग्मी परिवारों का बाहुल्य है, जिनमें महिलाओं का पुरुषों के बराबर दर्जा प्राप्त है और ये परिपक्वता के बाद ही विवाह करती हैं। इनके घास फूस से बने गोलघर क्षेत्र में रहने वाले अन्य लोगों के घरों से अलग होते हैं। चेंचू लोग भारत के मूल निवासियों में से हैं जो प्रभावशाली हिंदू सभ्यता सबसे ज़्यादा अलग थलग हैं। सहरिया जनजाति। यह जनजाति राजस्थान तथा मध्य प्रदेश के भिंड, मुरैना, ग्वालियर और शिवपुरी में पाई जाती है। इस जाति के लोग जंगल में निवास करते हैं। इन लोगों का परिवार पितृसत्तात्मक होता है और सहरिया लोग अपनी उत्पत्ति भीलों से मानते हैं। यह राजस्थान की एकमात्र आदिम जनजाति है। इन जनजाति का मुख्य व्यवसाय कंदमूल, फल, लकड़ियाँ एकत्रित करना, साथ ही ये जंगली जानवरों का शिकार भी करते हैं। सहरिया लोग हिंदू देवी देवताओं की पूजा करते हैं। मीणा जनजाति। यह राजस्थान की एक प्रमुख जनजाति है।
इसे मेयो या मेवाती भी कहा जाता है। मीणा लोग स्वयं को राजपूतों का वंशज मानते हैं। मीणा संभवतः आंतरिक एशियाई मूल के हैं और परंपरा से पता चलता है कि वे सातवीं शताब्दी में भारत में आकर बस गए थे। मीणा जनजाति मुख्य रूप से दो वर्ग, जमींदार व चौकीदार में बटे हुए हैं। मीणा जनजाति 24 खापों में विभाजित है। इनका नेता पटेल कहलाता है तथा गांव का पटेल पंच पटेल कहलाता है। इनमें राक्षस विवाह, ब्रह्म विवाह और गंधर्व विवाह होते हैं। ये लोग शिव दुर्गा की पूजा करते हैं। कोली जनजाति, यह जनजाति भारत के मध्य पश्चिमी पर्वत क्षेत्र में निवास करती है। इसे कोटी भी कहा जाता है। यह समुदाय मूल रूप से गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र आदि राज्यों में पाया जाता है। कोली सैद्धांतिक रूप से कई बहिर्विवाही वंशों में बटे हैं और मुख्यतः हिंदू हैं। कोलियों का नृत्य कोलयाचा प्रसिद्ध सामाजिक लोक नृत्यों में से एक है, जिसमें नौकायन की भावभंगिमा दिखाई जाती है। पटेलिया जनजाति, यह गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में पाई जाने वाली जनजाति है। पटेलिया कुलों को छह व्यापक श्रेणियों के तहत सामूहिकृत किया गया है, जो राजपूतों से प्रेरित लगती है। इन छह श्रेणियों में परमार, सोलंकी, जादव, चौहान, गोहिल और राठौर शामिल हैं। पटेलिया समुदाय हिंदू धर्म को मानता है और देवकर जी, माता जी, कालका देवी, बाबा गोडा जी, निहाल देव तथा बाबा खत्री जैसे स्थानीय देवताओं की पूजा करता है। जारवा जनजाति, यह अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की एक प्रमुख जनजाति है, जो दक्षिण अंडमान और मध्य अंडमान द्वीपों पर निवास करती है। जारवा जनजाति 5000 वर्षों से यहाँ रहती है। वर्ष 1990 तक बाहरी दुनिया के लोगों से इनका कोई संपर्क नहीं था। अगर कोई बाहरी आदमी इनके दायरे में प्रवेश करता था तो ये लोग उसे देखकर ही मार देते थे। यह जनजाति अब भी तीर धनुष से अप, अपने लिए शिकार करती है। वर्तमान में इस जनजाति के लगभग 250 से 400 लोग ही जरवा जनजाति अंडमान द्वीप समूह के चार में से एकमात्र शेष नेग्रिटो अवशेष हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.